अस्सलाम वालेकुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बनाने जा रहे हैं अपनी किचन में मटर चावल, जो छोटे बड़े सभी पसंद करते हैं और उसके साथ बनाएँगे रायता, बूंदी का रायता। और ये डिश इतनी पसंदीदा है कि हर कोई पसंद करता है। तो यहाँ पर हमने मटर ले ली है। तो ये मटर होगी लगभग 300 ग्राम और चावल हमने लिए हैं यहाँ पर 500 ग्राम, दो गिलास चावल लिए हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ एक कुकर ले लिया है। इन चावलों को हम कुकर में बनाएँगे। आप चाहें तो भगोने में भी खुले करके भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर हमने कुकर में डाल दिया है एक कप तेल। आप चाहें तो और कम भी डाल सकते हैं और इसमें डाल देंगे सब खड़े गरम मसाले, तेज़पत्ता, दालचीनी, स्टार फूल, बड़ी इलायची, लौंग, काली मिर्च और ज़ीरा। इन सबको डाल देंगे। जब ये अच्छे से चटक जाएँ तब इसमें हम डालेंगे प्याज। इनको पहले थोड़ा सा तेल गर्म होने के बाद डालें और ये फिर फ़ौरन ही चटक जाते हैं। फिर इसमें डाल देंगे हम यहाँ पर एक मीडियम साइज़ की हमने प्याज काट ली है, वो डाल देंगे और इनको थोड़ा ब्राउन होने तक पकाएँगे, जिससे चावलों का कलर बहुत ही अच्छा आएगा। अगर हम पिंकी में डाल देंगे तो चावलों का कलर सफ़ेद आएगा। इस वजह से थोड़ा सा प्याज आप ब्राउन करके ही चावल पकाएँ। तब अब इसमें हमने डाल दिया है आलू। एक हमने आलू डाला है। ये मटर चावल में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है और अब डाल दी है इसमें मटर। पहले इनको थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने से जो इनका है कच्चापन होता है मटर का, आलू का, वो सब निकल जाता है और इसका अलग ही टेस्ट आएगा। तो फिर हमने इसमें डाल देंगे फ्राई होने के बाद पाँच से छः हमने हरी मिर्च जिसमें बीच में से टुकड़े करके डाल दिए हैं और दो चम्मच भरकर डाल दिया है लहसुन अदरक का पेस्ट। अब इनको लहसुन अदरक के पेस्ट के कच्चापन जाने तक इसको अच्छे से पकाएँगे। फिर इसमें हम डाल देंगे एक टमाटर और इसको भी अच्छे से पका लेंगे। अगर आप एक साथ सब चीज़ें डालकर पकाएँगी तो उसका मज़ा टेस्ट नहीं आएगा। ऐसे जैसे हम बता रहे हैं इस तरह से बनाएँगे तो इंशाल्लाह आपको आपके मटर चावल बहुत ही ज़्यादा अच्छे बनकर तैयार होंगे। तो यहाँ पर हमने वन टेबल स्पून डाल दिया है सौंफ और धनिए का पिसा हुआ दरदरा सा पाउडर और यहाँ हमने डाल दिया है वन टेबल स्पून नमक। हम और नमक बाद में डालेंगे। ये हमने टमाटर गलने की वजह से डाल दिया है। ये देखिएगा, इनको भुनते हुए यहाँ पर मीडियम लो फ्लेम पर भून रहे हैं। यहाँ पर इनको भूनते हुए दस मिनट हो चुके हैं और फिर इसमें हम डाल देंगे पानी। तो यहाँ पर हमने लिए हैं चावल दो गिलास। तो यहाँ पर हम ढाई गिलास पानी डालेंगे क्योंकि इसमें मटर भी है और आलू भी, इस वजह से पानी लेवल में ही रखा जाएगा। जब ये पानी अच्छे से गर्म हो जाए, खौल जाए इसमें, तो इसमें डाल देंगे ये चावल जो हमने आधे घंटे से भिगो कर रखे थे।
ये देखिएगा, ढाई गिलास बिल्कुल परफेक्ट इसमें पानी डला है और यहाँ पर हमने नमक चखा था तो हमें कम लगा, इस वजह से हमने यहाँ पर एक चम्मच और नमक डाल दिया है। तो एक गिलास के हिसाब से आप एक चम्मच नमक डाल सकते हैं और इनको पहले अच्छे से चला लें और जब ये अच्छे से खोलने लगी तब इसको लीड लगाकर दो सीटी दे दें। चलिए इतने चावल बन रहे हैं, यहाँ पर हम बूंदी का रायता बना लेते हैं। तो यहाँ हमने ली है ढाई सौ ग्राम दही और इसको हैंड विस्क की हेल्प से फेंट लेंगे और यहाँ पर हमने कुछ मसाले डाले हैं। यहाँ पर हमने रायता मसाला डाला है और काला नमक डाला है, थोड़ा सा सफ़ेद नमक भी डाला है। अगर आपके पास रायता मसाला नहीं है तो आप पिसा हुआ ज़ीरा और काली मिर्च का पाउडर डाल डाल सकते हैं और इन सबको अच्छे से मिलाकर हमने थोड़ा सा इसमें पानी डाल दिया है और फिर ये डाल देंगे एक कटोरी इसमें बूंदी। और यहाँ पर दो सीटी लगने के बाद इसको थोड़ा सा रिलीज़ कर देंगे और ये थोड़ी सी सीटी निकाल कर फिर इसमें हम डालेंगे कलर। और कलर हमने यहाँ पर कलर में थोड़ा सा केवड़ा वाटर डाल दिया था और थोड़ा सा पानी। और बस थोड़ी देर के लिए इसको एक मिनट के लिए और गैस जलाकर रख देंगे जिससे ये कलर भी पक जाए। और ये देखिएगा कितना अच्छा मटर चावल बनकर तैयार हो चुका है, एकदम खिला खिला आपको दिखाई दे रहा होगा कितना लंबा चावल बना है। इस तरह से आप बनाकर खाइएगा, इंशाअल्लाह आपको ज़रूर पसंद आएगा। फ्रेंड्स, आपको याद दिला दें, अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कर दें और सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दें। बेल आइकन को प्रेस कर दें जिससे हमारी रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको पहुंचता रहे। ये मैं आपको पास से दिखा रही हूँ मटर चावल, ये देखिएगा कितने बेहतरीन बनकर तैयार हो गए हैं। और ये रायता और सलाद के साथ आप खाइएगा तो इंशाअल्लाह आपको ज़रूर पसंद आएंगे। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आती है प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।